हरिओम मित्रों, ज्ञान मंत्र एवं आयुर्वेद में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है और ईश्वर आप सबका मंगल करे। मित्रों, इस वीडियो में आप सभी को जून माह के concive date के विषय की जानकारी दे रहे हैं, लेकिन इसके पहले आपके कुछ प्रश्नों के आधार से कुछ मुख्य बातें आपको बताना चाहेंगे और इसमें प्रथम ये ध्यान रखना चाहिए कि गर्भधारण के दिनों में पति या पत्नी में किसी का भी व्रत हो तो उस दिन गर्भधारण ना करे। अगर कोई व्रत उपवास गर्भधारण के दिनों में नहीं करते हैं तो फिर concive कर सकते हैं। और शेष कुछ लोग मासिक date की जानकारी के साथ संतान योग या पुत्र योग के विषय में प्रश्न रखते हैं, क्योंकि योग की जानकारी के लिए पति या पत्नी की जन्म तिथि की लग्न समीक्षा देखी जाती है। उसके अनुसार ग्रह दोष की बाधा, गर्भपात की समस्या और एक संतान के बाद दूसरी संतान के लिए गर्भ धारण न कर पाने की समस्या के कारण और निवारण का पता चलता है। और एक बात ये ध्यान रखें कि जिस संतान का योग आपके लग्न में होता है, उसकी प्राप्ति भी आपको होती है। अगर योग नहीं है तो उसकी प्राप्ति नहीं होगी। आप कितना भी प्रयास कर लें। और देखिए, जून माह में सबसे पहले हम कृष्ण पक्ष की तारीखों को देखेंगे तो इसमें दो और तीन की तारीखें गर्भधारण के लिए मुख्य बनती हैं और विशेष रूप से गर्भ की स्थिरता के लिए भी उत्तम होंगी। दो तारीख में रेवती नक्षत्र सौभाग्य योग दिन रहेगा और इस दिन में गर्भ धारण का समय रात्रि दस से दो के बीच रख सकते हैं। तीन तारीख में अश्विनी नक्षत्र शोभन योग दिन होगा और इस तारीख में concive का समय रात्रि दस बजकर चालीस मिनट से तीन के बीच का उत्तम रहेगा। इसके बाद तेईस जून की तारीख भी उत्तम संतान प्राप्ति के लिए बलवान होगी। मुहूर्त मुख्य है। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र इंद्र योग दिन होगा और इस दिन में गर्भ धारण का समय रात्रि नौ से एक बजे के बीच ही रख सकते हैं। छब्बीस जून योग बलवान दिन होगा। दीर्घायु संतान योग की प्राप्ति के लिए ये दिन विशेष रहेगा। शतभिषा नक्षत्र आयुष्मान योग दिन रहेगा। इसमें गर्भ धारण का शुभ समय रात्रि 10 से 2 के बीच का उचित बनेगा। 27 जून ये दिन भी योग और मुहूर्त के अनुसार प्रबल रहेगा। नक्षत्र भी बलवान है। पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र आयुष्मान योग दिन रहेगा और गर्भ धारण का समय रात्रि आठ बजकर पैंतालीस मिनट से दो के बीच रख सकते हैं। इसके बाद जून माह की तीस तारीख भी तिथि और नक्षत्र के अनुसार कृष्ण पक्ष की सबसे उत्तम तारीख बनती है। अश्विनी नक्षत्र सुकर्म योग दिन होगा। इस दिन में गर्भ धारण का समय रात्रि 11 से 3 के बीच रख सकते हैं। इसके बाद जून माह के शुक्ल पक्ष के दिनों को देखें तो 7 जून शुक्ल पक्ष की सबसे उत्तम तारीख बनती है। योगानंद प्रभाव मुख्य रहेगा। मृगशीर्षा नक्षत्र गंड योग दिन होगा और गर्भ धारण का समय रात्रि 10 से 2 के बीच रख सकते हैं। 10 तारीख इस दिन में योग और नक्षत्र दोनों उत्तम होंगे। नक्षत्र सबसे शुद्ध है। पुष्य नक्षत्र व्याघात योग दिन होगा और इस दिन concive का समय रात्रि 11 से 3 के बीच रख सकते हैं। इसके बाद 12 और 13 जून पुत्र प्राप्ति योग प्रबल दिन होगा। गर्भ की स्थिरता के लिए शुक्ल पक्ष का ये दिन सबसे बलवान होगा।
नक्षत्र योग दोनों उत्तम है और मुहूर्त मुख्य रहेगा। बारह तारीख में मघा नक्षत्र वज्र योग दिन होगा और तेरह तारीख में पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र सिद्ध योग दिन होगा। इन दोनों तारीखों में गर्भ धारण का समय रात्रि दस बजकर चालीस मिनट से तीन के बीच रख सकते हैं। सत्रह जून ये तारीख भी उत्तम और दीर्घायु संतान सुख के लिए विशेष रहेगी। स्वाति नक्षत्र शिव योग दिन होगा और इस दिन में कंसीव का समय रात्रि नौ बजे से लेकर एक के बीच रख सकते हैं। इसके बाद 20 जून गंड योग मुहूर्त के अनुसार शुभ दिन होगा। गुणी संस्कारी संतान प्राप्ति के लिए इस दिन गर्भ धारण कर सकते हैं। इसमें समय रात्रि ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट से एक बजकर तीस मिनट के बीच सही रहेगा। तो मित्रों, ये जून माह के शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष के दिनों की तारीखें थी। अपनी मासिक डेट के अनुसार इन तारीखों का जोड़ करके गर्भ धारण कर सकते हैं। धन्यवाद, शुभ मंगल।